Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कमज़ोर नसों को ठीक करने वाली एक दवा के बारे में। इसमें जानेंगे कि वो कौन सी दवा है जो कि कमज़ोर नसों को ठीक कर देती है, वो कितने रुपये में आपको मिल जाएगा, उसके अंदर क्या कंपोजिशन दिया गया है, क्या इंग्रेडिएंट शामिल किया गया है, उसके क्या फ़ायदे हैं और किन किन कंडीशन में, किन किन स्थितियों में, किन किन बीमारियों में जो इस्तेमाल लिया जाता है, उसके क्या डोज हो सकता है, उसके क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकता है और उस दवा को लेते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं, तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। दोस्तों, सबसे पहले जानें कि जब व्यक्ति की नसें कमज़ोर हो जाती है तो उनमें क्या-क्या लक्षण देखने को मिलता है। तो देखिए, जब व्यक्ति की नसें कमज़ोर हो जाती है तो उनमें कई तरह की समस्या का सामना करना पड़ता है, जैसे हाथ पैरों में जलन होने लगता है और जो है हाथ पैरों में जो है सुन्नापन हो जाता है, झंझनाहट होता है, सुन हो जाता है, सुन पड़ जाता है और जो है जो नर्वस सिस्टम है वो भी डैमेज होने लगता है। और हाथ पैरों में जो दर्द होता है वो सिर्फ पेन किलर दवा लेने से आराम नहीं होता है। हाथ पैरों में जो है जलन, चुभन जैसी स्थिति हो जाती है। तो अब बात करें कि वो कौन सी दवा है जो कि इन सब समस्या को ठीक करती है, तो उस दवा का नाम है गाबापिन मी टेबलेट, जो कि दो अलग-अलग स्ट्रेंथ में आता है, जो कि गाबापिन मी 100 टेबलेट और गाबापिन मी थर्टी हंड्रेड टेबलेट जो है नाम से आपको मिल जाएगा। सबसे पहले इसके अंदर जाने कि इसके अंदर क्या है, तो देखिए इसके अंदर दो इंग्रेडिएंट शामिल किया गया है। इसके अंदर जो है gabapentin जो है मिल जाएगा और Mecobalamin मिल जाएगा। जो गाबापिन मी 100 टेबलेट है उसके अंदर gabapentin जो है 100 मिलीग्राम और Mecobalamin जो है 500 माइक्रोग्राम मिल जाएगा। और जो कि gabapentin जो गाबापिन मी थर्टी तीन सौ टेबलेट है, थर्टी नहीं सॉरी तीन सौ टेबलेट है, उसके अंदर आपको जो है Mecobalamin 500 माइक्रोग्राम ही मिलेगा, बस जो gabapentin है ये 300 मिलीग्राम मिल जाएगा। और इसकी प्राइस की बात करें तो जो गाबापिन मी 100 टेबलेट है वो आपको एक सौ छियानवे रुपये में मिल जाएगा, जिसके अंदर एक स्ट्रिप में 15 टेबलेट आता है। और जो गाबापिन मी तीन सौ टेबलेट है वो आपको जो है तीन सौ सैंतीस रुपये में मिल जाएगा, इसके भी एक स्ट्रिप में पंद्रह टेबलेट होता है। यह दवा इंटास फार्मास्यूटिकल्स कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर किया गया है। ये दोनों दवाइयाँ जो है, जो दोनों दवाइयाँ जो है नसों की जो भी खराबी होती है उसको ठीक करता है। इसके अंदर जो gabapentin है ये एक प्रकार का एंटी एपिलेप्टिक जो ड्रग होता है, एंटी एपिलेप्टिक ड्रग जो कि मिर्गी रोधी होता है, मिर्गी को रोकने का काम करता है, जो तंत्रिका कोशिका के कैल्शियम चैनल की एक्टिविटी को मॉडिफाई करता है, जिस कारण से दर्द ठीक हो जाता है। और जो mecobalamin है इसको विटामिन बी ट्वेल्व कहा जाता है। यह जो है विटामिन का ही एक रूप है जो माइलिन के प्रोडक्शन को बढ़ाता है, जो डैमेज नर्व है, नसें है, उसको ठीक करता है। और इस तरह से ये दोनों दवाइयाँ मिलकर जो है neuropathic pain से राहत दिलाता है, नसों के दर्द या नसों जो डैमेज होती है उसमें राहत दिलाता है। अब बात करें इसके क्या यूज है, क्या फ़ायदे है, बेनिफिट्स है, तो देखिए इसका इस्तेमाल जो है न्यूरोली न्यूरोलॉजिकल जो डिसऑर्डर है उसको ठीक करने में किया जाता है। जैसे व्यक्ति के अगर मिर्गी का दौरा पड़ता हो तो उनमें ये दिया जाता है। यदि किसी व्यक्ति को मिर्गी के दौरे आते हैं तो उन पेशेंट में, उन पेशेंट के बॉडी या किसी अंग में जो नसें दब जाती है तो बहुत ज़्यादा दर्द रहता है, तो उस टाइम इसको देते हैं तो बहुत ही अच्छा जो है काम करता है। इसके अलावा जो diabetic neuropathy होता है वो उसमें भी देते हैं, यानी जो डायबिटिक पेशेंट होते हैं उनके पैरों में बहुत ज़्यादा दर्द होता है, मरोड़ आता है और दर्द जो है सामान्य पेन किलर से आराम नहीं होता है। पैरासीटामोल, डाइक्लोफेनेक, आइबुप्रोफेन से लेने पर भी वो दर्द आराम नहीं होता है, तो उस टाइम जो है ये पेन किलर टैबलेट के साथ ही इसको देते हैं, जिससे बहुत ही अच्छा फ़ायदा देखने को मिलता है। यदि किसी व्यक्ति को जो है दाद, चिकन पॉक्स, हर्पीज जोस्टर हो गया हो, जिस कारण से स्किन पर छोटे-छोटे ब्लिस्टर हो गए हो, उसमें जलन हो रहा हो, बहुत ज़्यादा दर्द हो, हो रहा हो, तो उस समय भी इसको देते हैं और बहुत ही अच्छा काम करता है। इसके अलावा किसी व्यक्ति को जो है माइग्रेन के सिर दर्द हो रहा हो तो उस कंडीशन में भी जो है ये गाबापिन tablet दिया जाता है। और जो साइटिका का पेशेंट है, जो साइटिका के जो पेशेंट है जिनमें लकवा मार देता है, तो उन लकवा के इलाज में भी जो है ये दवा जो है डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है। ये दवा, ये जो है दर्द, जो लकवा के जो पेशेंट होते हैं उनमें कमर के निचले हिस्से में दर्द शुरू होता है, पैरों के नीचे तक जाता है, यहाँ तक कि हिप में भी दर्द रहता है, कमजोरी रहता है और नमनेस लेग और जो पाँव होता है उसके मूवमेंट में भी कठिनाई होता है, बैठने के दौरान जो है बहुत तेज़ दर्द होता है, तो उसको भी ठीक करने के लिए जो है ये गाबापिन जो टैबलेट है लंबे समय तक दिया जाता है नर्व को ठीक करने के लिए।
यहाँ तक कि जो ज्वाइंट्स में पेन होता है, न, जो नसें दब गई है तो उन दस नस को, दबे हुए नस को जो है ठीक करने के लिए ये दवा दिया जाता है। नर्विक जो पेन हो गया, पेरिफेरल न्यूरोपैथिक पेन हो गया, हाथ पैरों की नसें डैमेज हो गई है, उसको रिपेयर करता है ये दवा। हाथ पैरों में दर्द, चुभन, जलन, ये सभी जो है, ये सभी स्थितियों को, सभी जो प्रॉब्लम है उसको ये ठीक करता है गाबापिन मी टैबलेट। अब बात करें ये दवा कितनी मात्रा में लेनी है, तो देखिए दोनों, दोनों स्ट्रेंथ जो है, दो स्ट्रेंथ में आता है, दोनों में से कोई एक ही लेना है जो आपको डॉक्टर प्रिस्क्राइब करे। इसे एडल्ट व्यक्ति में ही देना है, बच्चों में नहीं देना है, ठीक है। तो एडल्ट व्यक्ति में जो है एक टैबलेट दिन में एक बार ही दिया जाता है। बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ने पर दिन में दो बार दिया जाता है, लेकिन एक बार ही काफ़ी होता है, एक बार से ज़्यादा इसको न दे। और खाना खाने के बाद ही इसको देना है। इसे 20 से 30 दिनों तक चलाया जा सकता है और डॉक्टर जो है बीमारी की कंडीशन, स्थिति देखकर जो है और लंबे समय तक जो है प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। अब बात करें इसके क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकता है, तो व्यक्ति में नोजिया, वोमिटिंग की प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। व्यक्ति को थकान सा महसूस होगा, चक्कर आएगा, सिर में दर्द होगा, आंखों के सामने अंधेरा छाएगा, नींद ज़्यादा आएगा, यहाँ तक कि व्यक्ति को बुखार भी आ सकता है। तो ये इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिल सकता है। अब बात करें ये दवा लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए, तो इस दवा को बच्चों में नहीं देना है। ओल्ड एज के जो पेशेंट है उनमें दिया जा सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये दवा आप ले रहे हैं तो अल्कोहल का सेवन न कीजिए। प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग में भी जो है नहीं देना है। अल्कोहल तो देना ही नहीं है, क्योंकि अल्कोहल के साथ अगर देंगे तो व्यक्ति में जो है नींद की समस्या आ सकती है, ज़्यादा नींद आ सकता है। अगर आप ये दवा ले रहे हैं और नींद की समस्या आ रही है तो आपको हैवी मशीनों पर काम नहीं करना चाहिए। यदि किसी व्यक्ति को इसमें उपस्थित इंग्रेडिएंट से, चाहे वो gabapentin हो या mecobalamin हो, दोनों दोनों में से कोई एक से भी अगर एलर्जी हो तो उन व्यक्ति में भी जो है ये दवा कभी भी नहीं देना चाहिए। यदि किसी व्यक्ति को किडनी रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो, लीवर रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो, उनमें सावधानी के साथ ही ये दवा दिया जाता है डॉक्टर की सलाह से। और इसका ओवरडोज नहीं लेना है, यानी एक टाइम ही लेना है, एक टाइम से ज़्यादा ना ले। इस दवा के साथ आप पेन किलर दवा भी ले सकते हैं, दर्द निवारक दवाइयाँ ले सकते हैं, डाइक्लोफेनेक, एसिक्लोफेनेक, पैरासीटामोल भी ले सकते हैं। तो दोस्तों ये था गाबापिन मी टैबलेट की संपूर्ण जानकारी, जो कि नसों की जो भी गड़बड़ी है, खराबी है, उसको ठीक करने के लिए इस्तेमाल में लिया जाता है। अगर इस वीडियो से थोड़ा भी नॉलेज मिला हो तो लाइक कमेंट कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी जरूर कीजिए।